फिल्म की स्टार्टिंग में दिखाय जाता है कि जैक एक पेड को पानी दे रहा है लेकिन उसके मूपर टेप लगे हुई है और पीछे से उसके अंतरात्म के अवाज आती है कि अगर वो एक भी शब बोला तो वो मर जाएगा अब कहानी कुछ समय पहले आ जाती है उसके अच्छी क्वालिटी भी होती है कि वो किसी को भी अपनी बातों में फसाकर उससे अपना कम निकल वासकता है जैसे हो सबसे पहले कॉफी लेने के लिए लंबी लाइन को देखकर फोन में उसकी वाइफ की डिलिवरी का भाना बना कर सबसे आगे कॉफी ले लेता है वहाँ पर वो कॉफी देने वाले से भी अच्छा बरताब नहीं करता है दरसल कॉफी देने वाले को बीटल म्यूजिक में इंटरस्ट होता है और जैक ने बीटल म्यूजिक को देने के लिए कई बार वादे किया है पर आज तक उसने कभी अपने वादा नहीं निभाया है अब इसके बाद जब अपने ओफिस पहुँचता है वाँ पर बैलिट पार्किंग करने वादा एक आदमी जैक को अपनी बुक तीन साल से दे रहा है ताकि वो उसे पब्लिश कर सके जिससे वो एक अच्छा राइटर बन सके लेकिन तब से जैक ने उसे अपने पीछे लगा रखा है वो उसे अपने काफ़ी सारे काम निकलवाता है जैसे गाड़ी साफ करवाना अपने कुछ और काम करवाना बट वो उसका काम कभी नहीं करता है और अब तक उस बुक को तीन साल हो चुके है और जैक ने उस अब तक पड़ा तक नहीं है उसके बाद हम उसके ओफिस में देखते हैं जहां वो अपने स्टाफ से भी अच्छा बरताब नहीं करता है उसके अंदर काफी इगो होता है अब इनका पूरा स्टाफ एक मिटिंग करता है जिसमें ये सभी डॉक्टर शिंजा के बारे में बात करते हैं यहां पर डॉक्टर शिंजा एक बहुत ही परसिद आध्यात्मिक गुरू है जो लोगों को आध्यात्मिक ग्यान देते हैं और उनके बहुत सारे फॉलावर्स भी हैं और उन्होंने एक किताब लिखी है जिसको हर पब्लिशिंग कंपनी पब्लिश करना चाहती है ताकि उस किताब से अच्छा मुनाफ़क कमा सके लेकिन शिंजावो किताब किसी भी बेशन नहीं चाहते हैं लेकिन जैक डॉक्र शिंजा को भी अपने जाल में पसा लेता है वो ने बतायता है कि वो उनके ग्यान को पुरी दुनिया के साथ बाटना चाहता है और डॉक्टर शिंजर भी उसकी बात के लिए मान जाते हैं अब जैक यहां पर काफी खुश होता है क्योंकि उसका कामिया पर हो चुका होता है और तब ही वो हाँ पर अपना हाथ एक पेड़ पर रख देता है तो तब ही उसका हाथ कट जाता है उसकी उंगली से खुण निकलने लगता है जैसे जैक को उस पेड़ने काटा हो लेकिन जैक इस बात को इग्नोर करते हुए मासे चला जाता है अब जैक अपनी खुशी में अपनी मासे मिलने के लिए चला जाता है जो ओल्ड एज होम में रहती है लेकिन उनकी काटिक उम्र हो चुके होती है इसलिए ओ धीरे-धीरे सब कुछ भूलती जा रही थी वो यहाँ पर जैक को भी नहीं पहचानती है वो जैक को उसका पती रेमन्ट समझ रही है लेकिन जैक को अपने पिता के बारें बात करना बिल्कुल भी पसंद रही क्यूँकि उसके पिता उसे बच्पन में ही छोड़कर चले गई थी जिससे जैक अपने पिता से नफ्रत करता है एंड इसके बाद वो अपने घर पर चला जाता है लेकिन यहाँ पर भी उसकी वाइस से उसकी कहा सुनी हो जाती है लेकिन अचानक से कुछ होता है जैसे भूकंप आया हो पर यह भूकंप नहीं था अब जब जैक अपने घर के बाहर जाकर चेक करता है तो उसे अपने गार्डर में वही पेड दिखता है यह वही पेड होता है जिसने शिंजा के आश्रम में जैक को काटा था अब जैक अपने आफिस आता है और देखता है कि शिंजा ने अपने किताब भेजी है जो सिर्फ पांच पेज की है लेकिन इस पांच पेज की किताब को देखकर जैक को बहुत कुछ साथ है तो इसलिए वो शिंजा से मिलने के लिए उसके आश्रम में चला जाता है ताकि शिंजा से पूरी बुक ले सके लेकिन शिंजा की पूरी बुक यही पांच पेज की होती है अब जैक उस पेड़ के बारे में शिंजा को बताता है जो उसके गार्डन में लेकिन शिंजर साफ मना कर देता है कि ऐसा उसने कोई भी किप नहीं वेजाए तो इस बात को लेकर जैक शिंजर को अपने घर पर ले आता है अब शिंजर वो पेड़ देखते हैं और जैक को ये बताते हैं कि जैसे जैसे तुम बोते जा रहे हो इस पेड़ के पत्ते गिरते जा रहे हैं और यहाँ पर शिंजर जैक को समझाता है कि वो कुछ भी शब्द बोलेगा तो पेड़ का एक पत्ता गिर जाएगा और जिस दिन पेड के सारे पत्ते गिर जाएंगे उस दिन पेड मर जाएगा तो शायद जैक भी मर जाए लेकिन जैक इन सब बातों में नहीं मानता और वो तुरंट एक कुलाडी लाता है और पेड को काटने ही कोशिस करता है लेकिन जैसी वो कुलाडी पेड़ पर मारता है जैक खुद दूर जाकर पड़ता है और कुलाडी का गाव उसे खुद ही लगता है अब यहाँ पर जैक और वो पेड़ एक दूसरे से जुड़ चुके थे अब यह सब देखकर जैक शिंजा पर इंजाम लगाता है यह सब उसी ने किया है लेकिन शिंजा साफ मना कर देता है और कहता है कि वो तीन मींट ले धार्मिक सबा के लिए बाहर जा रहा है और उसे ही यकीन दिलाता है कि वो उसके लिए कुछ न कुछ जरूर करेगा और उसके लिए कोई न कोई इलाज ज़रूर लेकर आएगा अब जाते जाते शिंजा जैक को ये साला देते हैं कि वो किसी से भी बात ना करे अब जैक दूसरे दिन ओफिस जाने से पहले अपनी वाइफ के लिए एक नोट लिखने लगता है जिसमों ये बात नोटिस करता है कि वो जैसे-जैसे शब लिखता जा रहा है वैसे-वैसे पेड़ के पत्ते नीच गेरते जा रहे है अब इससे जैक समझ जाता है कि वो सिफ इशारो में ही बाते कर सकता है चाहे कौफी लेने जाना हो या अपनी गाड़ी को पार्क करना हो उसे हर जगा इशारों में ही बात करनी पड़ती है अब जैक के आफिस में उसकी बोस समेंता यूरोप से आए हुए कुछ लोगों से उसे मिलवाती है और अपने और डॉक्टर शिंजा के साथ अपने अनुबाव शियर करने के लिए कहती है तबी दूसी तरफ हम उसी पेड़ को देखते हैं जिस पर दो गिलार्या खेल रही होती है और जैक को भी यही सब अनुबाव होने लगता है अब इसके बाद जैक और उसका असिस्टेंट एरॉन एक रेस्टोरेंट में जाते हैं जहाँ पर पब्लिशिंग कमपनी वाले उनसे डील करना चाते हैं बट यहाँ पर जैक अपनी तरफ से अपने असिस्टेंट को बोलने के लिए कहता है इसी वेज़े से एमिटिंग काफी फणी रहती है अब जैक के घर में एक सर्वेंट उसी पेड को पानी दे रहा होता है और उसी के साथ साथ जैक भी पूरा भीग जाता है लेकिन जैक की ना बोल पाने के कारण डील साइन नहीं होती अब इसके बाद जैक अपने घर पर जाता है तो उसकी वाइफ मेकेन बेटे टाइलर के भुष्य के बारे में जैक से बात करती है तो जैक कुछ भी नहीं बोल पाता जिसके कारण दोनों में जगड़ा हो जाता है बाद में जैक डॉक्टर शिंजा को बाहर आकर कॉल करता है लेकिन डॉक्टर शिंजा को भी इसका इलाज नहीं मिला था और वो जैक से मिलकर बात करने हो कहते है अब यहाँ पर जैक इशारों में बात करना सीख चुगा है लेकिन तबी उसके ओफिस में एक अर्जेंट मिटिंग आ जाती है जिसमें उसका बोलना बहुत ज़्यदे जरूरी है तो इसके लिए वो पपिट डॉल्स का सहारा लेता है और वो डील साइन करवा लेता है अब यहाँ पर जैक की पत्नी मैकलें उससे मिलने के लिए उससे एक होटल बुलाती है जिससे वो दोने एक दूसरे के साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड कर सके है लेकिन जैक के कुछ ना बोलने की वज़े से दोनों की बीच में जगड़ा और ज़दा बढ़ जाता है और बात डिवर्स तक आ जाती है अब आखरी बार एक और मिटिंग होती है अब इसी वक्त कुछ लोग उसी पेड़ पर दवाई शिड़त रहे होते हैं और यहाँ पर मिटिंग में दवाई का असर जैक पर भी होने लगता है और जैक अजीब अजीब हरकते करना शूर पर देता है अब अन्ति में जब जैक की बोस समयनता उससे वो बुक मांगती है तो जैक वही पाँच पेज वाली बुक उससे दे देता है जिससे उसकी बोस बहुत जब गुस्सा हो जाती है और जैक को जोब से निकाल देती है अब घर पर जैक अपने अजीब अरॉन को अपनी सारी प्रॉब्लम समझाता है जिसे अरॉन समझ जाता है अब जैक को अपनी जोब बचाने के लिए बोलना ज़रूरी है लेकिन जैक चाकर भी नहीं बोल सकता है लेकिन अब जैक को एक आइडिया आता है कि अब से वो अच्छे काम करेगा शायद ऐसा करने से उस पेड़ के बदे फिर से वापस आ जाए और वो आरॉन को पेड़ के पास छोड़कर अच्छे काम करने के लिए चला जाता है अब जैक इसके बाद गरीबों ब्रैड बाटता है चर्च की नन को पैसे देता है पर इससे कुछ भी असर नहीं होता अभी भी स्पेड़ पर से पत्रे जड़ रहे होता है अब जैक हर चीज से तक चुका है शाम को वो घर आता है तो पूरा घर खा लिया उसकी वाइट अपने बेटे को लेकर अपनी मा के यहाँ जा चुकी है अब जैक इस मुमेंट पर बहुत ज़ादा दुखी होता है इसलिए वो गुराने फोटो एलबम देखता है जिसमें उसकी बचपन की फोटो से मिलती है जहाँ पर उसके माता भी तभी उसके साथ होते है वो उस फोटो को लेकर उसी पेड़ के नीचे बैट जाता है और ध्यान लगाकर अपने बचपन की बाते सोचने लगता है वो देखता है कि उसकी माँ छोटे जैक को खाना खिला रही है और वो बहुत ज़दा खुश है यहाँ पर जैक कहता है कि वो भी यहीं पर है वो भी उनके साथ हसना चाता है लेकिन छोटा जैक कहता है नहीं डैड आप यहाँ पर कभी भी नहीं थे ये सुनकर जैक अचानक कि अपने ध्यान से बाहर आ जाता है अब जैक रात को डॉक्टर शिंजर से मिलने के लिए एक रेस्टोरेंट में जाता है यहाँ पर डॉक्टर शिंजर जैक को बताते हैं कि इसका कोई विलाज नहीं है कोई भी इस पेड़ के बारे में नहीं जानता और एक सलाह देते हैं कि तुम अपने अंदर का सच तलाश करो, सच बोलो और सच को सुईकार करो कि जिस दिन सारे पेड़ के पत्ते के जाएंगे तुम मर जाओगे ये सब सुनने के बाद जैक बहुत ही सब दुख्य हो जाता है और अपने घर बहुत सारी शराप पी लेता है और पेड़ को पर गुस्सा करने लगता है दूसरी तरफ उसका अजिस्टेंट आरोन उसे ये सब करने से रोपता है लेकिन जैक नहीं मानता क्योंकि वो बहुत परिशान होता है और यहाँ पर जैक को कुछ भी समझ में नहीं आ रहा होता है कि अब वो क्या करे और वो अब गुस्से में उस पेड़ के सभी पत्ते गिराने लगता है लेकिन उसका अजिस्टेन आरोन उसे ऐसा करने से रोपता है लेकिन जैक फिरी भी नहीं मानता है इसलिए आरोन उसे बेऊश कर देता है और जैक के मुँपर टेप लगा कर वासी चला जाता है अब अगले दिन जैक सच कुछ विकार कर लेता है और पेड के पास जाकर खड़ा हो जाता है जहांपर उसे शिंजा की वही पांच पेजवाजी किताब दिखती है और वो उसी पेड के नीचे बैठ कर उसे पढ़ने लगता है अब यहाँ पर जैक को ऐसा लगता है कि उसे अपनी गलते समझ में आ गई है और वो ने ठीक करने के लिए चला जाता है वो सबसे पहले अपनी पत्नी के पाल जाता है वहाँ पर वो इशारों में ही अपने परिवार के पड़ती अपना प्यार दिखाता है और उसके बाद वो वहाँ से चला जाता है फिर वो कॉफी शॉप जाता है और उस लड़के को बीटल मुजिक देता है जिसको देने का वादा हमेशे चैक किया करता था इसके बाद जैक कार पार्किंग वाई लड़की किताब को पढ़ता है और उस किताब को पब्लिश कर देता है और उसे किताब की पब्लिशिंग का चैक भी देता है इस सब के बाद वो अपनी माँ से मिलने के लिए जाता है और उसकी माँ फिर से जैक को रेमन्ट समझती है रेमन्ट जो की जैक के पिता होते हैं पर जैक इस बार अपनी माँ के बाते सुनता है वो कहते हैं कि रेमन्ट तुमाहे लड़के को लगता है कि उसके कारण तू ममें छोड़कर चले गए इसलिए वो गुसाल्प और स्वार थी है हो सा के तो जैक से मापी मांगी है अब ये सब सुनकर जैक को अपनी गलती का एहसास होने लगता है और वो अपनी मॉम को I love you mom कहकर वाँ से चल जाता है अब जैक उस पेड़ के पाज जाता है जहाँ पर उसके पास सिर्फ आप तीन पत्ते बचे थे यानि कि सिर्फ तीन शफ़ बचे थे इसके बाद वो अपनी पिता के कबर के पाज जाता है यहाँ पर जैक अपने मन में कहता है कि उसने अपने पिता को बहुत ज़दा मिस किया उसे हमेशा ही अपने पिता की बहुत याद आई और इसी बीच बहुत लंबा वक्त गुज़र गया अब जैक के मन में अपने पिता के पर्टी बिल्कुल भी गुस्ता नहीं होता है और लास्क में अपने पीतागों से तीनी शक्त कहता है माफ की आपको इसके बाद पेड़ के सारे पत्ते गिर जाते है मतलब पेड़ मर चुका है और साथ में जैक की भी तब्यत होज़दा खराब हो जाती है और वो जमीन पर गिर जाता है उसी समय जैक का फोन बचता है और अचानक जैक को हुश आता है तो वो अपना फोन उठाता है और दूसी तरफ उसका असिस्टेंड आरोन होता है और वो से एक कुश खबरी देता है पेड़ फिर से जिन्दा हो चुका है और वो बिल्कुल हरा बरा है इसका मतलब यह होता है कि जैक को एक और जिंदकी मिल गई होती है अब जैक बहुत खुश होता है और उसकी पूरी जिंदकी बदल चुकी होती है अब वो एक बहुत अच्छा राइटर बन चुका है उसने 1000 वर्ट्स नाम की एक बुग भी लिगिया अब उसकी जैक उसका असिस्टेंट उसका सारा काम करता है जैक अब अपना सारा समय अपनी फैमिली के साथ बिताता है और उसने अपनी पत्नी की पसंद का एक घर भी ले लिया होता है अब इसके बाद जब जैक अपने अतीत में जाता है तो छोटा जैक उसे डैट कहता है शायद ये इसी लिए होगा क्योंकि जैक के पिता रेमन खुद भी एक स्वार्थी थी शायद इसी के चलते रेमन ने अपना पूरा परिवार खो दिया और ये जिन्दगी के एक सीख थी कि शायद वो अपने पिता के रास्तों पर ही चल रहा है बट इस इंसिडेंट ने उसकी पूरी लाइक को बदल गया है अब वो हर चीज के माईने जानता है और ये मूवी यही पर खत्म हो जाती है